हलो मेरे डियर इंजीनियस तो कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ कि आप लोग अच्छे खासे एवं स्वस्त होंगे सो गाइस फर्स्ट अफॉल मेरा नाम है निखिल और मैं आज आप सभी लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ आया हूँ जो कि मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा डिस्प्ले कंट्रोल और फाइल मेनेजमेंट के बार में तो सो गाइस वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप किया है और वीडियो अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करना मत बूलना है तो स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे स्टेडिपी चैनल में सो गाइस मैं ने पिछली वीडियो में आप लोगों को बताया था ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के बार में जिसको हम लोग सौटकॉट बोले थे GUI के अंदर जो भी कुछ मैंने बताया था अगर वो वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो उपर आई बटन के सेक्षन पर आपको दिख रहा होगा आप सिंपली वहां से देख लेना और मैं आपको ये भी बता दू कि आज की ये वीडियो जो होने वाली हम लोग कोई थोड़ी सी लंबी होने वाली है क्योंकि यार मैं चाहता हूँ कि आप लोग जल्द से जल्द AutoCAD के 2D और 3D की दुनिया में इंटरी कर पाऊं क्योंकि यार जब तक आपको basic tools और advanced tools ये मैं मेहनत आप लोगों के लिए कर रहा हूं तो आप लोग भी प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे मेहनत को बेस्ट मत जाने दे तो गाइस एक छोटी सी आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर हमारे इस TDP चैनल पर कोई भी इंजीनियर्स भाई या जेनरल का मैं मतलब समझा दू तो जो लोग भी इंजीनियर्ण की पढ़ाई नहीं कर रहे हैं तो उन लोगों से रिक्वेस्ट है आप हमारे इस TDP चैनल पर फॉस्ट टाइम अगर विजिट करते हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करो वेल आइकन के घंटे को दवाना मत भूलना ताकि DDP चैनल के तरफ से जो भी टेकनिकल से रिलेटेड वीडियो जो अपलोड किया जाएगा वो वीडियो की अपडेट जल से जल आप लोगों को मिल सके यार मैं जिनरल लोगों का बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यार आप में से कोई भी लोग अगर एक्स्टेर और इंटेर डिजाइनिंग में इंट्रेस्टेड हो तो आप सिंप्ली इस TDP चैनल से जरूर जुरे क्योंकि इस पर मैं एक्स्टेर और इंटेर का डिजाइनिंग का चिता वी वीडियो होगा सारा वीडियो में अपलोड करने वाला हूँ और मैं उन भाईयों से भी रिक्वेस होती है तो आप हमारे इस इंस्टाग्राम पेज को जरूर फॉलो करें क्योंकि वहां पर मैं प्रसनली गाइड करूंगा आपको आपको कोई भी वीडियो से रिलेटेड या किसी भी चीज से रिलेटेड कुछ भी कोस्चन करना हो पूछना हो तो आप सिंपली यहां पर जरू जरूर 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 करें क्योंकि यूटूब पे सारा वीडियो पॉसेवल नहीं होता है वीडियो डालना क्योंकि इसके गाइडलाइन के खिलाप कोई वीडियो हो जाता है तो वह वीडियो आपको टेलिग्राम पे मिलाएगा तो तो इसको जरूर जरूर क्योंकि उस पर मैं कुछ प्राइविट वीडियो भी अप्लोड करूगा प्राइविट वीडियो का मतलब गलत मत समझाना तो इन सभी चीज का लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहां से जाए और फॉलो एवम जुआइन जरूर करें त सभी लोग कर था है वाटव के दुनिया, इस की आहिओ पह्त इस्की यह तो इसके बारे मैं हम ने शुम्ट इस्प्ले जाने घए अब डिस्प्ले लोग का मतलब कीजीळ कैरें यह अिस सासी लिगा धाल नंग जो आपको दिख से उच करते हैं तो इस दिस्प्ले कंट्रोल का जो फॉस्ट कमांड होगा मेरा वो जूम चूम कमांड हो Negro Government, जो की मांड का नाम है जूम कमांड का CO करना है और उसको प्रेस करना है प्रेस करने के लिए इंटर या स्पेस का यूज करेंगे इस जूम कमांड के अंदर इंटरी कर जाएंगे कोई भी कमांड हम लोग अब लेंगे पहले उसके अंदर इंटरी करना होगा फिर उससे बाहर भी आना होगा तो यहां पर यही हम लोगों ने जूम कमांड ले लिया है तो जूम कमांड के भी अंदर आप देख सकते हैं यहां पर बॉक्स में कुछ पार्ट आपको स्वह रहा होगा तो इस पार्ट के बार में आपको सिंप्ली बता देता हूं तो जल्दी-जल्दी मैं बताता हूं क्यों कि जो को लंबा नहीं करना चाता हूं ऐसा बताना चाहता हूं कि आप समझ भी जाओ और वीडियो जादी लंबी भी नहीं हो तो फॉस्ट आता है मेरा अल का मतलब क्या हुआ तो इस बिंडो पे जो भी मेरा अबजेक्ट होगा चाहे वो मेरा अभी हमारे सामने फ्रेंट में यह दिख रहा अगर हम यहां पे अल पे क्लिक करेंगे तो सारा अबजेक्ट मेरा एक जगह उठाके और मेरे फ्रेंट जो आभी बीच का जो वरकींग इसपेस आपको यह जो दिख रहा है बीच का और इसके बीच में वह सारा अबजेक्ट ने आजयेगा तो यही सिंपली हो गया मेरा और फिर आता है next one है तो मेरा center, तो center का मतलब क्या हुआ, तो display का जो कोई भी object होगा मेरा, वो center से जो जूम होगा, वही मेरा हो गया center, ठीक है, अब next one है क्या है, तो dynamic, तो dynamic का क्या use हुआ, इस rectangle भी हो में, जो आपको भी object होगे, उसको simply आप आराम से उसको जूम कर सकते हो, तो यह हो गया मेरा dynamic, अब next one है मेरा extent, extent और all में, दोनों में कोई difference नहीं है, क्योंकि guys, extent का मतलब भी होगा, जो भी मेरा object होगा, कहीं पे भी होगा, तो उसको maximum कितना जूम कर सकते हैं, तो यही हुआ all में, मैंने आपको बताया कि working space से बाहर हो, कहीं पे भी हो, left, right, up, down, कहीं का मतलब हो गया कि previous में आपने कितना जूम किया था किसी भी object का, तो वो simply यहाँ पर बता देगा, अब next है आपका scale, तो scale का मतलब तो आप लोगो समझाना ना परे, scale का मतलब यही वा कि कोई भी drawing जो मेरा बनता है, तो वो कुछ scale पर बनते हैं, तो उस scale पर आप जितना scale ल कि बिंडो पर जो भी object रहेगा, वो हो गया मेरा, जो जूम करेंगे तो वही मेरा बिंडो हो गया, अब next है मेरा object, तो object का मतलब मैं आपको simply बता दू, object का मतलब आपको पर कोई भी object एक और एक से ज्यादा लोगे, तो उसको आप कितना बड़ा कर सकते हो, वो कितना possible होग Real Time का मतलब हुआ कि यह जो mouse, जो, यह carcer आपको beach का, जो बीच का दीख रहा है, तो इसको हम mouse से control करते हैं, तो real type में आपको कितना जूम करना है, तो आपको rejoams करने लिए माउस का, जो beach का rotate बटन होता है, आप simply यहा से इसको control करन。 अगर maximum करना है, तो आगए के तरफ़ इसक करना है तो क्या कोई भी मैंने आपको बताया कि कोई भी command में अगर हम लोग entry करेंगे तो उसके लिए exit भी हम लोग को बाहर भी जाना होगा तभी दूसरा command यूज कर पाएंगे तो simply आपको बाहर जाने के लिए keyboard का escape बटन ESC जो सबसे left side के corner में जो सबसे उपर साइड में जो escape बटन होगा उसको click करेंगे तो आप simply इससे बाहर निकल जाएंगे देख सकते हैं मेरे सामने हम यहाँ पर बाहर निकल गए और टाइप एक कमांड में मैंने आपको graphical user interface में बताया था कि कोई भी कमांड अगर हम यहाँ पर लिखेंगे तो वह simply यहाँ पर इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब क्या हुआ इसका यूज क्या है कोई भी अबजेक्ट मालो मेरा यहां पर यह एकस वाई जो कॉडिनेट आपको दीख रहा है यहां पर यह मतलब कि मालो हमको यहां पर है तो इसको बीच में लाना है तो इसको क्या करेंगे जो माउस का जो रोटेट वाला बटन होता है उसमें भी एक बटन होता है ठीक है तो उस button को क्या करेंगे rotate का button को press करेंगे और देख सकते हैं मेरे सामने तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको simply यहाँ पर प्रेस करना है और उपर के तरफ कहीं पर भी कोई भी object हो उसको drag करके आप कहीं पर ले जा सकते हो तो देख सकते हो पहले मेरा x y coordinate left side के नीचे के तरफ था तो अब center के तरफ आ चुका है तो यह हुआ मेरा pen command का use तो pen command से बहार निकलने के लिए keyboard का आपको इसके button प्रेस करना है तो हम यहाँ पर simply के button प्रेस करेंगे देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर चले आएं अब display control के अंदर next जो मेरा command है वो है redraw command तो redraw command command जो है मेरा redraw है और इसका shortcut key जो होगा red red जब हम keyboard का red टाइप करके उसको प्रेस करेंगे तो redraw command में इंट्री कर जाएंगे तो redraw command का use क्या है तो मैं आपको simply बता देता हूँ तो redraw command का use यही होगा कि जैसे भी देखते होंगे जब laptop मेरा खुलता है तो उसे refresh मारते हैं बिंडो को तो refresh मारने से थोड़ा सा मेरा laptop ठीक से चलने लगता है तो यहाँ पे भी AutoCAD में भी refresh का है यह टूल है तो redraw command टाइप करेंगे तो इंडो ठीक है तो यह हो गया मेरा refresh command तो अब next है मेरा अब जो command है ओ रिजन command है तो रिजन command का command जो हो जाएगा मैं region हो जाएगा और shortcut key हो जाएगा RE, RE से region command में entry कर जाएगा तो region command का अब मतलब क्या है तो region command का मतलब यह होगा कोई भी drawing को regenerate का काम करने का यह होगा मेरा region command यह सारा command आपको आगे यूज करके मैं बताऊंगा कोई भी drawing में तो उस समय आपको simply यह सब समझ में आगा कि यह सब कौन सा command है तो आप लोग को अभी नए अगर कोई नए होंगे और कोई अल्लेडी सी टाइब करना है तो r e से यहां type करेंगे और region command यहां पे लिख लिग दिया रिजन यहां पर देख सकते हैं रिजन लिख दिया इन्होंने तो अभ आपको इसके अंदर इंट्री करना है तो इन deura ya space के यूज करेंगे तो न ही मेरे सामने कोई object नहीं है तो इसलिग अभी कोई भी कमाद हम लोग लेंगे तो यह कीबोर्ड को इसके बटन प्रेश करके बाहर का जाना है तो देख सकते हैं यहां पर उन्होंने लिग दयां चैनल हो गया ठिक रहे तो यह हो गया मेरा सिंप्ली रिजन कमांड अब नेक्स्ट वॉन है जो मेरा वह ए क्लीं स्क्रीन कमां यह toolbar अगर आपको, मालो किसी को सारा command याद है, तो यह toolbar अगर हटाना है, तो simply इसकी को हम clean screen करते हैं, तो clean screen मतलब उपर वाला tool को हटाने के लिए shortcut key होगा मेरा, क्या, तो वो control 0, control और 0, दोनों को press करेंगे, तो यहाँ पर देख सकते हैं, मेरा उपर वाला सारा toolbar हट गया है, तो अब जो working space हो गया मेरा, वो थोड़ा ज्यादा हो गया, तो simply drawing करने मेरा असानी होगा, थोड़ा सा, अच्छे से drawing हो जाएगा, तो यह हुआ मेरा clean screen का मतलब, फिर से लाना है, तो क्या करेंगे, तो control और 0, दोनों को press करेंगे, तो simply आ गया यहाँ पर, ठीक है, तो यह ह तो next है हम लोगों का, वो है steering bills, तो steering bills का मैं simply आपको बता दू, तो अभी जैसे हम लोगों ने थोड़े दिर पहले हम लोगों ने देखा था, pan command, zoom command, यह सब देखा था, तो steering bill जब हम लोग लाएंगे, तो वो सब already उसमें given होगा, ठीक है, उसमें दिया हुआ already रहेगा, त So guys, अब यह steering bill को लाने का दो तरीका है, तो first तरीका मैं आपको simply यहां पर यह जो आपको, यह side में जो navigation toolbar आपको दीख रहा है, तो इसके अंदर जो first option है, इस पर भी click करेंगा, तो यहां से simply आपको navigation toolbar लिया आएंगे, देख सकते हैं यह और यह जो, इसमें orbit, pan, review, zoom, तो य navigation wheel, ठीक है, अब इसके अंदर तो यह तो मेरा हो गया, 3D वाला, इसको मान के चलो तो एक 3D का भी नाम दे सकते हैं, आपको 2D वाला वी लाना है, तो इसके अंदर 4 टाइप का आएगा, steering wheel, तो मैं आपको simply कैसे लाना है, तो इसको यहां पर जो navigation tool के बार के अंदर, इस पर building wheel, यह सब आगया, तो 2D wheel हमको लाना था, तो 2D wheel पे भी click करेंगो, तो देख सकते 2D wheel में बस zoom pan और rewind आगया, ठीक है, तो यह हो गया मेरा, मतलब की 2D view हो गया, इसका ठीक है, अब जो है, mini full navigation wheel लाना है, तो इस पर click करेंगो, तो यह mini view object लाना है, तो यह आगया, मेरा mini object view फिर mini tour building view लाना है, तो फिर यह आगया मेरा, तो simply यहां से आप कोई भी view यहां पर ला सकते है, tool navigation wheel लाना था, यहां पर हम लोग लिया है, तो simply आपको यह हो गया मेरा steering wheel के बाले मेरा, अब steering wheel का यह तो हो गया मतलब की navigation tool, navigation bars के अंदर हम लोगों ने entry माना था, second step जो होगा steering wheel के अंदर आने का, वो होगा shortcut key होगा मेरा कुछ, तर ठीक है, तो वो shortcut key क्या होगा मेरा, तो shortcut key, आपको keyword का प्रेस करना है, n, a, b, as type करना है, और simply आपको इसके अंदर जाने के लिए, inter or space का use होता है, तो inter or space use करना है, तो इसके अंदर हम देख सकते हैं, जो मैंने navigation bar से ज सम लोगों ने पूरा कर लिया है, अब इसका advanced part जो होगा display control का, अभी इसमें command बहुत सारे है, तो अभी ये सब जो था, ये basic था, अभी advanced part जो है, इसका आगे video मैं बनाऊंगा, तो अब जो ये मेरा display control का basic part खथम होया, अब second जो आता है, इसके अंदर, ये आता है मेरा file management, तो file management क्या है, file management क्या है, मैं आपको simply बता दू, file management के अंदर, कोई भी file हम नया बनाते हो, कोई भी page अगर नया लाते हो, कोई भी page save करते हैं, रखते हैं, उसको तो ये हो गया, हमेरा file management, पुरा total file, file management आपके mobile में भी होगा, वो file management में मिलते हैं, PC में मिलते हैं, सब जगा थीक है तो file management का काम रफा है जिते भी file लते हैं उसको वो एक अपने file manager में रखना तो यही हुआ इसका भी autocad का भी एक file manager होता है जो की आपका जितना भी data होगा जो भी आपने बनाया होगा वो नहरा वोसारा शेव आता है आपके file manager मे कीबोर्ट का control in को प्रेस करेंगे तो नया पेज मेरे सामने देख सकते हैं फाइल नेम पूछ रहा है आपको जो फाइल नेम आपका प्रोजेक्ट जो होगा उसका नाम रख देना और ओपन इंटर प्रेस कर देना तो आप सिंपली यहां पे देख सकते हो मेरे सामने एक नया यहां पर खुल गया तो यहां पर देख सकते हो फर्स वाले था मेरा ड्राइंग 1 अब द्राइंग 4 खुल एक फुल एक नया पेज खुलने का ठीक है अब नेक्स्ट जो आता है क्यों नियू कमांड का मतलब क्या हुआ तो नियू और क्यू नियू में कोई डिफरेंस नहीं है इसको भी टाइप करेंगे तो एक नया ही पेज खुलेगा तो दोनों का मतलब एक ही हुआ फिर उसके बाद नेक्स्ट आता है हम लोग का ओपन कमांड तो ओपन कमांड का मतलब क्या होगा कोई भी फाइल को अगर ओपन करना है तो हम लोग से पूछ रहा है कि आपको कौन स चाहिा मेरा ओपन कमांड फिर आता है मिरा से बाना तो बाद में उसको मैं फिर से बनाऊंगे तो उसको सेब करने का का यो सोट्कोट की होता है Ctrl S को press करेंगे ठीक है तो आप simply यहां से देख सकते हो वो जो drawing मेरा first यह drawing 4 जो खुला हुआ है यहां पर देख सकते हो यहां पर drawing 4 का नाम लिख दिया और यहां पर save हम कर सकते हैं तो save कर लेंगे तो यह save हो गया मेरा तो यह हो गया मेरा save command ठीक है अब आता है save as command तो save as command का मतलब मैं समझा दो save और save as में मैंने यह सब graphical user interface में application menu वार में बताया था तो आप लोगों ने वहां पर भी जाना था कि save और save as का मतलब मैंने बताया था कि save का मतलब होता है कि कोई भी project अगर कर रहा है तो यतना पर मेरा हो गया है उतना ही पर save करने का तो उसको हम लोग save करते हैं और कोई भी project मेरा पूरा हो गया है वह लोग सेव एज कर ले तो एक वह file अलग हो गया मतलब एक वह file और लेडी मतलब पूरा complete हो गया तो save as अब जो next आता है मेरा close command तो close command का मतलब हुआ पर देख सकते हो किसी को भी close करना है तो यहाँ पर सिंप्ली करसर को ले जाके यहाँ पर क्लिक करेंगा यहाँ पर ओल्लेडी वो ड्रोइंग अब उसके बाद है exit और क्योट कमांड तो इस आज का वीडियो थोड़ा लंबा हो गया क्योंकि यार मैं चाहता हूँ जल्द से जल्द मैं उसको कौवर कर लेना चाहता हूँ क्योंकि मुझे पता है यह सब आपको बहुत बुरिंग फिल हो रहा होगा तो थोड़ा सा आप लोग इंतजार करो क्योंकि यार मैं भी इसमें कुछ नहीं कर पाऊंगा जब तक आप लोग को बेसिक टूल्स के बार मज़ा आने वाला है तो अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को कोडिनेट सिस्टम और उसके टैप्स के बारे में बताऊंगा तो सो गाइस ऐसे ही प्यार दे टीडीपी चैनल को और वीडियो को ऐसे ही सभी फ्रेंट्स में सेयर करें और आपको कोई भी वीडियो से रिलेटेड कुछ भी क्वेरी हो तो आप टीडीपी चैनल के सभी ग्रूप को ज्वाइन कर लें लिंक डिस्क्रिप्शन में हैं तो सिंप्ली आप जाएं वहाँ पर और सभी फेस्बूक पेज इंस्टा पेज और टेलीग्राम सब को ज्वाइन कर लें